हेलो बच्चों, welcome to my YouTube channel Accounts Admire. So बच्चों, आज हम बीजगणित मींस algebra से रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे, जिसमें हमारा पहला टॉपिक होगा बहुपद, जिसे इंग्लिश में कहा जाता है polynomials, और उसमें भी हमारा सब टॉपिक होगा बहुपदों का योग मींस Sum of polynomials। लेकिन उससे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि polynomials मींस बहुपद किसे कहा जाता है। तो देखिए, जब भी आपको कोई संख्या जैसे two x comma five x plus nine y comma eight x plus nine y plus eight इस तरीके की फॉर्म में दिखाई दे, तो समझ लेना वो सारे पद कैसे हैं, बहुपद है, मींस polynomials हैं। इनको हम बीजीय व्यंजक भी कहते हैं, मींस algebraic expression. अच्छा, अब हम इस वाले पद को क्या कहेंगे, एक पदी मींस मोनोमाइल, क्योंकि इसके साथ क्या कोई दूसरा पद है, नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा मोनोमाइल्स मींस एक पदी। और इस वाले पद को हम क्या कहेंगे, द्विपदी मींस बाइनोमाइल, क्योंकि इसके साथ देखिए दो पद हैं, एक हो गया फाइव एक्स और एक हो गया नाइन वाई, मतलब कि ये प्लस से क्या हो रहा है, सेपरेट, प्लस इनको दो अलग अलग भागों में विभाजित कर रहा है, ठीक है। अच्छा, ये क्या हो जाएगा आपका त्रिपदी मींस ट्राइनोमाइल। जब भी तीन पद या तीन पद से ज्यादा पद होंगे तो उसको हम बोलेंगे ट्राइनोमाइल। देखिए इसमें आपके कितने पद हैं, तीन पद हैं, eight x plus nine y plus eight. तो आज हम सीखेंगे इन्हीं पदों का योग कैसे किया जाता है, means sum of algebraic expression. तो जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन होगा, जैसे यहां पर लिखा है टू एक्स प्लस फाइव और नाइन एक्स माइनस एट, इसको आपको क्या करना है, प्लस करना है। अब आप इसको प्लस कैसे करेंगे, तो देखिए एक तरफ लिख लीजिए आप टू एक्स प्लस फाइव, ठीक है, और इधर लिख लीजिए इसके नीचे नाइन एक्स माइनस एट, ठीक है, इसको आपको प्लस करना है। तो देखिए यहाँ पर आपको एक चीज़ बड़े ध्यान से देखनी है, जब भी आप प्लस करेंगे तो यहाँ पर आपको ये देखना पड़ेगा कि प्लस की हमारी संख्या बड़ी है या माइनस की संख्या बड़ी है। जिसकी संख्या बड़ी होगी हमेशा आंसर उसी चिन्ह का आपका आएगा, ठीक है। अगर आपकी माइनस की संख्या बड़ी है तो यहाँ पर आंसर माइनस में आएगा, अगर आपकी संख्या प्लस की बड़ी है तो आपका आंसर प्लस में आएगा। अब देखिए यहाँ पर प्लस का फाइव है लेकिन माइनस का एट है, तो यहाँ पर हमारा आंसर किसका आएगा, माइनस का आएगा, ठीक है। अब देखिए प्लस का फाइव है माइनस का एट है, मीन्स आपकी जेब में कितने रुपए हैं, पाँच रुपए, पर आपको चुकाने कितने हैं, आठ रुपए। अगर आप पाँच रुपए सामने वाले को दे देते हैं तो अभी भी आपको कितने रुपए चुकाने पड़ेंगे, मीन्स तीन रुपए, ठीक। इसी तरीके से अब ये देखिए प्लस का ही टू एक्स है और प्लस का ही नाइन एक्स है, तो इस तरीके से आपका हो जाएगा ये इलेवन एक्स, ठीक, ये आपका आंसर हो जाएगा। अच्छा देखिए हमारा दूसरा क्वेश्चन है four y cube minus three y square plus two और y की power four minus two y cube plus six. अब हम इसको कैसे प्लस करेंगे, तो सबसे पहले हम इसको रख लेते हैं। हम इसको रखेंगे कैसे, four y cube Minus three y square plus two. तो यहाँ पर आपको एक चीज़ पे ध्यान देना होगा, जब भी आप दूसरी संख्या पहली संख्या के नीचे उतारेंगे तो आपको सेम वेरिएबल टर्म्स के नीचे सेम वेरिएबल टर्म्स उतारना है। जैसे अब यहाँ पर आपका पहला टर्म क्या है, y की पावर फोर। अब देखिए यहाँ पर तो कहीं पर भी नहीं है y की पावर फोर, तो अब आप y की पावर फोर कहाँ रखेंगे, बिल्कुल अलग रख लेंगे, बिल्कुल सेपरेट, y की पावर फोर। अच्छा हमारा दूसरा टर्म क्या है, माइनस टू वाई क्यूब। अब देखिए क्यूब के नीचे ही आपको क्यूब को रखना है, ठीक है। तो माइनस का टू वाई क्यूब कहां पर आ जाएगा, प्लस के फोर वाई क्यूब के नीचे, ठीक है। अब क्या है, थर्ड टर्म है हमारा प्लस का सिक्स, ठीक है। अब कांस्टेंट टर्म के नीचे ही कांस्टेंट टर्म को रखना है और वेरिएबल टर्म के नीचे ही आपको वेरिएबल टर्म रखना है। तो प्लस का सिक्स कहां पर आ जाएगा, प्लस के टू के नीचे। इसको अब हम क्या कर लेंगे, प्लस कर लेंगे। तो देखिए यहां पर क्या है, कुछ है इसके ऊपर नहीं है, तो यहां पर क्या आ जाएगा, प्लस वाई की पावर फोर, ठीक है। प्लस का टू प्लस का सिक्स क्या हो जाएगा, प्लस का एट, ठीक है। माइनस का थ्री वाई स्क्वायर जैसा है वैसे का वैसे ही रहेगा। अब देखिए यहां पर एक चीज समझनी है, यहां पर क्या है, फोर वाई क्यूब प्लस का है और माइनस का क्या है, टू वाई क्यूब, मीन्स चार रुपए हैं आपके जेब में, पर आपको चुकाने कितने हैं, दो रुपए, ठीक है। आप दो रुपए दे देंगे तब भी आपके पास कितने रुपए बचेंगे, अभी भी दो रुपए बचेंगे। तो यहां पर हम लिख लेते हैं प्लस का टू वाई क्यूब, ये आपका आंसर हो जाएगा। लेकिन यहां पर आपको एक चीज समझनी होगी, जब भी हम वेरिएबल टर्म्स को लिखते हैं या बहुपद को जब भी हम लिखते हैं, ठीक है, तो जिसकी पावर सबसे बड़ी होती है उसको हमें सबसे पहले लिखना चाहिए। तो यहां पर हम लिख लेंगे y की power four plus two y cube minus three y square और प्लस एट। इस तरीके से ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो देखिए हमारा थर्ड क्वेश्चन है x cube plus three x plus two और x cube plus four x square minus two x plus five. इसको आपको क्या करना है, प्लस करना है। अब इसको प्लस कैसे करेंगे, तो यहां पर हम सबसे पहले लिख लेते हैं x cube plus three x plus two, ठीक है। अब हम अपना सेम टर्म के नीचे सेम टर्म को उतार देते हैं, ठीक है। जैसे यहां पर एक्स क्यूब है पहला टर्म हमारा, तो एक्स क्यूब के नीचे ही एक्स क्यूब आएगा। अच्छा हमारा सेकंड टर्म क्या है, फोर एक्स स्क्वायर। क्या आपको यहां पर कहीं पर एक्स स्क्वायर दिखाई दे रहा है? नहीं है एक्स स्क्वायर, तो इस एक्स स्क्वायर को हम क्या पर रख लेंगे, बिल्कुल सेपरेट अलग। तो यहां पर हम लिख लेंगे प्लस का फोर एक्स स्क्वायर, बिल्कुल अलग रख लेंगे इसको। अच्छा हमारा थर्ड टर्म है माइनस का टू एक्स, तो एक्स के नीचे ही एक्स आएगा, मीन्स माइनस का टू एक्स कहां पर आएगा, प्लस के थ्री एक्स के नीचे, तो माइनस का टू एक्स। अच्छा फिर हमारा नेक्स्ट टर्म क्या है, प्लस का फाइव। अब देखिए कांस्टेंट टर्म आ गया, तो कांस्टेंट टर्म के नीचे ही आपको कांस्टेंट टर्म रखना है, यानी कि प्लस का फाइव। तो इसको अब हम प्लस कर लेते हैं, प्लस का फोर एक्स स्क्वायर जैसा है हम उसको वैसे का वैसे ही लिख लेते हैं, ठीक है। प्लस का टू प्लस का फाइव, तो ये क्या हो जाएगा आपका प्लस का सेवन।
ठीक, अब देखिए यहाँ पर क्या है, प्लस का थ्री एक्स और यहाँ पर क्या है, माइनस का टू एक्स। ठीक है, मतलब तीन रुपए हैं आपके पास, पर आपको चुकाने कितने हैं, दो रुपए। ठीक है, आप दो रुपए दे दीजिए, अभी आपके पास कितना रुपये बचेगा, एक रुपया, मीन्स वन एक्स। लेकिन एक्स के साथ ऑलरेडी वन होता है, हम आगे वन नहीं लगाएंगे। ठीक है, तो यहां पर आ जाएगा प्लस का एक्स। ठीक, इसके आगे वन है, ठीक है, वो हाइड रहता है, ऑलरेडी वन होता है, आपको यहां पर लगाने की जरूरत नहीं है, आप जैसे इस तरीके से लिखते हैं वन एक्स। ठीक है, ये गलत होगा, इसको आपको ऐसे नहीं रखना, एक्स है उसके साथ ऑलरेडी वन होता है। ठीक है, हमारा नेक्स्ट टर्म है एक्स क्यूब और एक्स क्यूब, मीन्स अभी अभी मैंने आपको बताया था यहां पर वन होता है, तो यहां पर हो गया वन एक्स क्यूब और यहां पर भी वन एक्स क्यूब। ठीक है, तो इस तरीके से क्या हो जाएगा आपका टू एक्स क्यूब। तो इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। लेकिन आपको एक चीज यहां पर समझनी होगी, जब भी आप algebraic expression मींस बहुपद को लिखेंगे तो जिसकी पावर सबसे बड़ी होगी सबसे पहले आप उस टर्म को लिखेंगे, then after जिसकी पावर छोटी होगी आप उस तरीके से टर्म को अरेंज करते जाएंगे। ठीक है, तो यहां पर हम लिख लेंगे टू एक्स क्यूब क्योंकि इसकी पावर सबसे बड़ी है, फिर हम लिखेंगे प्लस का फोर एक्स स्क्वायर, फिर हम लिखेंगे प्लस का एक्स, फिर then after हम लिखेंगे प्लस का सेवन। मीन्स कांस्टेंट टर्म को सबसे हमें लास्ट में लिखना है। तो देखिए हमारा फोर्थ क्वेश्चन है सेवन एक्स की power four minus twelve x cube plus five x square plus two और four x cube minus two x square plus five x minus seven. तो देखिए यहाँ पर हम सबसे पहले अपना पहला algebraic expression लिख लेते हैं। तो हमारा पहला algebraic expression है सेवन एक्स की power four minus twelve x cube plus five x square plus two. अच्छा, हमारा सेकंड algebraic expression क्या है, फोर एक्स क्यूब। अब देखिए यहाँ पर कहीं पर आपको क्यूब दिखाई दे रहा है, ये रहा क्यूब। ठीक है, तो क्यूब के नीचे ही क्यूब आएगा, तो यहां पर हम लिख लेंगे प्लस का फोर एक्स क्यूब। ठीक है, फिर क्या है, माइनस का टू एक्स स्क्वायर, तो यहां पर हम लिख लेंगे माइनस का टू एक्स स्क्वायर, फिर है प्लस का फाइव एक्स। ठीक है, तो देखिए यहां पर कहीं पर एक्स दिखाई दे रहा है, कहीं नहीं है, तो यहां पर हम बिल्कुल इसको सेपरेट लिख लेंगे प्लस का फाइव एक्स। ठीक, फिर है हमारा माइनस का सेवन, मीन्स कांस्टेंट टर्म है, तो यहां पर हम लिख लेंगे माइनस का सेवन, कांस्टेंट टर्म के नीचे ही कांस्टेंट टर्म रख लेंगे, प्लस कर लेते हैं। तो देखिए यहां पर क्या है, प्लस का फाइव एक्स। ठीक है, क्या उसके ऊपर कोई टर्म है, नहीं है, तो वो वैसे का वैसे ही हम उतार देंगे प्लस का फाइव एक्स। तो देखिए यहां पर क्या है, ऊपर प्लस का टू और नीचे क्या है, माइनस का सेवन, मीन्स दो रुपए हैं आपके पास, पर आपको चुकाने कितने, सात रुपए। आप दो रुपए दे दीजिए, अभी भी आपको कितने रुपए चुकाने पड़ेंगे, पांच रुपए। तो यहां पर आपका आ जाएगा माइनस का फाइव। ठीक, अच्छा अब यहां पर देखिए प्लस का फाइव एक्स स्क्वायर और माइनस का टू एक्स स्क्वायर, मीन्स पांच रुपए हैं पर चुकाने कितने हैं, दो रुपए, दो रुपए दे दीजिए, तो अभी भी आपके पास कितने रुपए बचेंगे, प्लस के थ्री एक्स स्क्वायर। अच्छा यहां पर क्या है, माइनस का ट्वेल्व एक्स क्यूब और नीचे क्या है, प्लस का फोर एक्स क्यूब, मीन्स बारह रुपए चुकाने पर आपकी जेब में कितने रुपए हैं, चार रुपए। ठीक, चार रुपए आप दे दीजिए, अभी भी आपको कितने रुपए चुकाने पड़ेंगे, आठ रुपए, मीन्स यहां आ जाएगा माइनस का एट एक्स क्यूब।
अच्छा, इसके नीचे कोई डिजिट है? नहीं है, तो ये जैसा है वैसे का वैसे उतार देंगे, प्लस का सेवन एक्स की पावर फोर। ठीक है, अब हम इन टर्म्स को क्या कर लेते हैं, अरेंज कर लेते हैं। तो यहां पर हम लिख लेंगे सेवन एक्स की power four minus eight x cube plus three x square, ठीक है, फिर लिखेंगे प्लस का फाइव एक्स और सबसे लास्ट में हम लिख लेंगे अपना कांस्टेंट टर्म। ठीक है, तो इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में हमने सीखा बहुपदों का योग किस तरीके से किया जाता है। जो हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी वो आएगी बहुपदों का हम घटाव किस तरीके से करते हैं। I hope ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.